आज मैं लेके आई हूँ उल्टे Omlete की रेसिपी। चार अंडे ले लिए हैं मैंने, तीन आलू गुलाई में कटे हुए, एक टेबलस्पून अदरक, हस्ब ज़रूरत कुकिंग ऑयल, हस्ब ज़रूरत हरा धनिया, थोड़ी सी हरी मिर्चें बारीक कटी हुई, एक छोटा टमाटर चॉप किया हुआ और एक प्याज चॉप की हुई। मसालों में मैंने लिया है एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, हस्ब ज़रूरत नमक, एक टीस्पून गरम मसाला पिसा हुआ, चौथाई टीस्पून हल्दी और एक टीस्पून कुटा सूखा धनिया। यहाँ पे मैंने एक पैन ले लिया है, इसमें हस्ब ज़रूरत कुकिंग ऑयल डाला है। अब इसमें मैं ये सारे आलू फैला दूँगी। याद रखें कि सारे आलू सिंगल लेयर में डालने हैं और इनको बारीक काटना है ताकि ये जल्दी से पक जाएं। इसी तरह मैं ये सारे आलू डाल दूँगी और आंच को हल्का रखना है ताकि ये जलें भी नहीं और पक भी जाएं। ये मैंने आलू डाल दिए हैं यहाँ पे। अब इनको इवन कर लिया है। कोई भी जगह ज़्यादा से ज़्यादा जगह आपने भरनी है, खाली नहीं रहनी चाहिए। यहाँ पे मैंने चार अंडे ले लिए हैं और इनको बग़ैर कोई मसाला डाले अच्छे से बीट करना है। जितने अच्छे अंडे बीट होंगे Omlete उतना ही ज़्यादा फ्लफ़ी बनेगा। अब मैं इसमें ये सारे मसाले ऐड करूँगी। और मसाले ऐड करने के बाद अंडों को दोबारा से फेंटेंगे। मसालों को बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे इसके अंदर ताकि कोई भी लम्प्स इसके अंदर ना रहें। आप इस बीटर की जगह कांटा इस्तेमाल कर सकते हैं।
ये अंडे फेंट लिए मैंने यहाँ पे। अब इसमें मैं हरी मिर्चें ऐड करूँगी। टमाटर एक ली थी मैंने छोटी, एक प्याज, इसको भी मैंने चॉप कर लिया था। हरा धनिया, ये मेरे पास फ्रोज़न होता है, और ये अदरक जिसको मैंने कद्दूकश कर लिया था। ये सारी चीज़ें डालने के बाद मैं इसको चम्मच से फेंट रही हूँ। यहाँ पे अब टाइम हो गया है इन आलूओं को पलटने का। एक एक करके सारे आलू पलट लेंगे। आँच मैंने कम ही रखी है ताकि ये जले नहीं। अब बारी आती है इसके ऊपर ये मिक्सचर डालने की। याद रहें कि आलू अपनी जगह से हिले नहीं, वरना इसकी सारी शेप ख़राब हो जाएगी। इनको बराबर कर लें वापस और मिक्सचर को बहुत अच्छे से फैला दें। ताकि Omlete टूटे नहीं। अब हम इसको हल्की आंच पे पकाएंगे और इतना पकाएंगे कि ये ऊपर से भी थोड़ा सा पक जाए। ये बहुत अच्छा सा पक रहा है यहाँ पे। ये देखें, अब इसकी रंगत थोड़ी सी बदल गई है। ऊपर से ये रनी नहीं है। इस तरह एक प्लेट लेके इसके ऊपर देंगे और इसको पलट लेंगे इस तरीके से। और अब हम इसकी ऊपर वाली साइड पकाएंगे नीचे की तरफ करके।
अब ये ज़्यादा टाइम नहीं लेगी क्योंकि ये पहले से पकी हुई है। अब बारी आती है इसको डिश आउट करने की। आप इसको इस तरीके से भी और इस तरीके से भी सर्व कर सकती हैं। ये मैंने इसको डिश आउट कर दिया है। आप इसी को, इस Omlete को इसी तरह अपने मेहमानों और घर वालों के लिए बनाएं और नाश्ते में उनको सरप्राइज़ करें। इसको इसी तरह सर्व किया जाएगा। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.